Hello everyone, hi, how are you, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और आपका तैयारी भी काफ़ी अच्छे से चल रहा होगा। तो आज जो मैं आपके लिए लाया हूँ वो लाया हूँ काफ़ी, आपने अगर अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है फिर भी आप 100 में 100 नंबर ला सकते हो। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने।
अभी मजा आएगा ना।
आप अभी भी आपने अगर अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है, खास करके बेसिक मैथ वाले, स्टैंडर्ड मैथ वाले तो कुछ पढ़ भी रहे होंगे क्योंकि वो जाने कि मैंने स्टैंडर्ड लिया है तो मुझे काफ़ी मेहनत करनी है, बट जो मैथ जो है वो बेसिक है और वो काफ़ी कमज़ोर है, उन्होंने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है, केवल ncert पढ़ के रखा है, केवल और केवल ncert, वो भी ncert में भी वो अच्छे से अभी तक नहीं पढ़े हैं क्योंकि उनका जो बेसिक है वो काफ़ी कमज़ोर है। तो वो भी सौ में सौ नंबर कैसे ला सकते हैं, हंड्रेड में हंड्रेड मतलब एट्टी में एट्टी मार्क्स कैसे ला सकते हैं वो, इसका स्ट्रेटजी मैं आपको आज बता रहा हूँ कि आप एट्टी में एट्टी मतलब कि सौ में सौ नंबर आप किस तरह से ला सकते हो। तो पूरा वीडियो को ध्यान से देखिएगा, सारा कुछ का स्ट्रेटजी मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो पूरा वीडियो को सौ लाने के लिए आपको क्या करना होगा, बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज है, खास करके बेसिक मैथ वाले, कि मैं प्रीवियस ईयर का क्वेश्चंस पढ़ूं या सैंपल पेपर बनाऊं या प्रैक्टिस पेपर पढ़ूं या आर एस अग्रवाल पढ़ूं या आर डी शर्मा पढ़ूं, क्या पढ़ूं, या फिर मैं कौन सा वीडियो देखूं, कौन से टीचर का वीडियोस देखूं।
सौ में ध्यान से देख
तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, जो मैं आपको बता रहा हूँ बस उसको फॉलो कर लो, आप आराम से सौ में सौ नंबर ला सकते हो, बिल्कुल सौ में सौ नंबर ला सकते हो। खास करके कमजोर बच्चे जो बिल्कुल कमजोर है, अभी तक उन्होंने कुछ भी नहीं पढ़ा है, तो वो भी सौ में सौ नंबर ला सकते हैं। बिल्कुल सिंपल वे में मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। इसको अगर आपने फॉलो कर लिया तो मैं आपको लिख कर गारंटी देता हूं कि आप जो है अस्सी में अस्सी नंबर यानी कि सौ में सौ नंबर आप गेन कर सकते हो। मात्र आपको ज़्यादा दिन नहीं बचा हुआ है, बीस मान के चलो आपका ट्वेंटी फाइव डेज मान के चलो, क्योंकि बाकी सब्जेक्ट भी आपको पढ़ना है, किसी को मैथ्स पढ़ना है, किसी को साइंस पढ़ना है, किसी को एस एस टी पढ़ना है, किसी को इंग्लिश पढ़ना है, किसी को हिंदी पढ़ना है, किसी को संस्कृत पढ़ना है। तो कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है, कितना घंटा पढ़ना है, कितना घंटा मैथ्स में आपको देना है कि आपका मैथ्स जो है वो काफ़ी अच्छा हो जाए, तो ये सारा कुछ जो डाउट है वो मैं आपको इसी वीडियो में बताने वाला हूँ। और खास करके आपको मैथ्स में एट्टी में एट्टी यानी कि सौ में सौ नंबर आप कैसे लाओगे। तो चलिए हम लोग वीडियो को देखिए आपको क्या करना है।
शुरू करते हैं।
सबसे पहले खास करके कमजोर बच्चे जिनका बेसिक मैथ है, जिनका बेसिक मैथ है, स्टैंडर्ड मैथ वाले तो प्रीवियस ईयर भी कर रहे होंगे, आ, वो सैंपल पेपर भी प्रैक्टिस कर रहे होंगे, cbse ने जो प्रैक्टिस पेपर जारी किया है उसको भी वो प्रैक्टिस कर रहे होंगे, सैंपल पेपर भी बना रहे होंगे, हॉट्स क्वेश्चन भी बना रहे होंगे और बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसको भी वो फॉलो कर रहे होंगे और एमसीक्यू सीरीज भी काफ़ी वो बना रहे होंगे। तो आपको क्या करना है, देखिए सबसे पहले अगर आपने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है, कुछ भी नहीं, फिर भी आप सौ नंबर कैसे ला सकते हो, इतना अगर आपने फॉलो कर लिया, जो बच्चे कमजोर है खास करके स्टैंडर्ड वालों की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, स्टैंडर्ड वाले तो खैर सारा कुछ बना रहे होंगे, बट जो बच्चे बेसिक लिए हैं, जिनका मैथ्स बिल्कुल कमजोर है और अभी तक उन्होंने कुछ भी नहीं पढ़ा है, केवल ncert को पढ़ के रखा है उन्होंने, और ncert भी वो अच्छे से अभी तक नहीं पढ़े हैं, तो मैं आपको जो बता रहा हूँ उसको फॉलो कीजिए। देखिए सबसे पहले आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको ncert, ncert को निकालना है आपको। ओके, ncert में आपको क्या करना है, हर एक चैप्टर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हर एक चैप्टर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हर एक चैप्टर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो आपको क्या करना है, इसका नेक्स्ट वीडियो मैं आपको जरूर बना के दूंगा ncert का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन है। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आपको अगला जो टॉपिक बताने वाला हूँ, अगला जो वीडियो मैं बताने वाला हूँ, उसमें मैं यही बताऊंगा कि ncert का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन सा है।
ओके, तो ये ncert का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलेगा कहाँ, तो मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा कि ncert का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मेरे चैनल पर कहाँ पर आपको मिलेगा। ओके, तो देखिए ncert का हर एक चैप्टर का जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट बेसिक Math वाले मैं आपको लिख कर देता हूँ, आपका maths में 80 से ऊपर आएगा, 80 में 80 यानी 100 में 100 आ जाएगा। मैं आपको गारंटी देता हूँ कि 80 से नीचे तो आएगा ही नहीं आपका, ये मैं आपको बता रहा हूँ। तो ncert का जो चैप्टर, जो टॉपिक डिलीट है उसको छोड़ करके, जो टॉपिक डिलीट है उसको छोड़ करके मैं बता रहा हूँ। तो जो ncert का आपको क्या करना है, एवरी चैप्टर, हर एक चैप्टर का जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सबसे पहले क्या करना है आपको कर लेना है, पूरा कंप्लीट कर लेना है। अब आप बोलिएगा सर इसका सीरीज कहाँ मिलेगा, कौन से टीचर का मैं वीडियोस देखूंगा, तो आपको क्या करना है, मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में आपको जाना है। चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, तभी आपको समझ में आएगा फिर कि ये मिलेगा कहाँ। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाना है। प्लेलिस्ट में, मेरे प्लेलिस्ट में एक टॉपिक मिलेगा आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का, class 10 important question, left side में ऊपर में देखिएगा, वहां पर आपको जाना है। उस प्लेलिस्ट में आपको class 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करके एक प्लेलिस्ट मिलेगा। उस पूरे प्लेलिस्ट में मैं एवरी चैप्टर का important question, arithmetic progression, quadratic equations, height and distance, applications of trigonometry जिसको बोलते हैं, trigonometry, statics, height and distance और आपका कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, ये सारा का जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन खास करके ncert का मैंने बता दिया है। ये हो गया आपको बेसिक Math वालों के लिए, जिन्होंने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है, वो चाहते हैं कि मैं maths में अच्छा नंबर ले आऊँ, बेसिक Math वाले के लिए मैं बता रहा हूँ। सेकंड पॉइंट, आपको एमसीक्यू, एमसीक्यू का मतलब क्या होता है, 1 marks का क्वेश्चन, 1 marks. Previous year का क्वेश्चंस का जितना भी 1 marks का क्वेश्चन है, एक एक नंबर का 1 marks का एमसीक्यू का 1 marks, मैंने सारा एमसीक्यू का, अ, इस डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहां पर आपको प्रीवियस ईयर का एक लिंक मिलेगा, वहां पर आप सारा प्रीवियस ईयर को आप क्या कर सकते हैं, वहां से, अ, मैंने सारा 1 marks का क्वेश्चन को मैंने दे दिया है, तो वहां से आप प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं। ओके, 1 marks का, तो 1 marks का सारा प्रीवियस ईयर में जितना भी 1 marks का क्वेश्चन है उसको आप पूरा कंप्लीट कर लीजिए, ठीक। ये केवल और केवल उन छात्रों के लिए है जो बिल्कुल कमज़ोर हैं, जिन्होंने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है, अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है, उनके लिए मैं बता रहा हूँ कि आप ncert के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कर लीजिए और प्रीवियस ईयर का जितना भी 1 marks का क्वेश्चंस है एमसीक्यू जिसको हम लोग बोल सकते हैं, ये सारे क्वेश्चंस को आप अच्छे से कंप्लीट कर लीजिए। मैं आपको लिख कर देता हूँ कि आपका जो है 80 में 80 marks आएगा ही आएगा, क्योंकि सारे क्वेश्चंस बेसिक वालों के लिए खासकर जितना भी क्वेश्चंस होता है वो ncert बेस का ही क्वेश्चंस रहता है और बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो ncert से बिल्कुल उठा के दे दिया जाता है। मैं स्टैंडर्ड वालों के लिए नहीं बात कर रहा हूँ, मैं केवल और केवल उन कमज़ोर छात्रों के लिए बात कर रहा हूँ जिन्होंने बेसिक ले रखा है। ओके, वो काफ़ी कंफ्यूज रहते हैं कि मैं क्या पढ़ूँ, ncert पढ़ूँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ूँ, सैम्पल पेपर पढ़ूँ या फिर क्या पढ़ूँ, तो मैंने ये आपको बता दिया। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो अपने दोस्तों यारों में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जैसे कि उनको भी बोर्ड एग्जाम में मैथ से रिलेटेड काफ़ी हेल्प हो जाए। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नया टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए thank you, bye bye.